हर घर देशी गोवन्स हर खुटे देशी गोवन्स इसी मुहिम को पूरा करने के लिए आज का वीडियो देशी गोवन्स साइवाल नसल पर रहे आज मैं आपको इस गाय की लाई मिलकें दिखाऊंगा साथ ही यह आपको कैसे अविलिबल हो वह भी जानकर इस वीडियो में के थनों को देख रहे हैं यह एक साथ लगते हुए थन है साइवाल नसल में यही है आप खाली बाल्टी भी देख सकते हैं साइवाल गाय के जो थन है वो एक साथ लगे हुए होते हैं यानि कि एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं यह आप थनों की दार देख सकते हैं चार को थन बिल्कुल साफ है हमारी कोशिश रहती है कि आपको ऐसे पसुदन दिखाएं जिनके थनों में कोई शिकायत नहीं हो साथ ही वे शांत और सीतल सो वाओ की हो वीडियो थोड़ा स्पीड फास्ट कर रहा हूं ताकि आप इस वीडियो को कम्प्लीट और कम समय में देख पा आप से चूक होना हो जाए यह जो आप साइवाल मेसल की गाये देख रहे हैं आप इसके गलकंबल और जो छोटी नाभी है और नाभी जो है पीछे अडर से और साथ ही गलकंबल से टेच होती हुई है छोटा हम्प यह साइवाल मेसल की निशानी है यह छोटे सिंग की गाये इसके नीचे मेल काफ है इस गाए ने आठ दिन पहले ही इस मेल काफ को जनम दिया है गाए सेकिंड लेक्टेशन में है ये सहीवाल मेसल की गाए दूसरे ब्यात में है और इसने अभी जैसा कि बरत स्वामी जी ने बताया है कि इसने 11 लीटर दू तयार कर लिया है बरत स्वाम ये मुबाइल नमबर मैं आपको स्क्रीन पर भी दे रहा हूँ साथ ही साथ आप इसकी खरीद के लिए यानि कि अगर आप इसको खरीदने में इच्छुक है तो आप बरत स्वामी जी से फोन पर संपर कर सकते हैं साथ ही इनसे वाटस अप पर वीडियो कॉलिंग के थूरू लाई मिलकिंग भी देख सकते हैं जिस भी समय की आप लाई मिलकिंग चाहे वे लाई मिलकिंग चेक कर सकते हैं और इनका कहना है कि यदि आप इसे गाय को खरीदने में इच्छुक हैं तो तीन से चार टाइम आकर आप मिलकिंग चेक करके भी ले जा सकते हैं यह ट्रांसपोर्ट की फैसलिटी भी ओल ओवर इंडिया आविलेबल करवाते हैं इन्होंने इस गाय की कीमत 27,000 रुपे 27,000 रुपीज डिमांड की है ग्यारा लीटर आट दिन की ब्यावी गाये ने भी तयार कर लिया है मैं वे आपको आगे वीडियो में भी दिखाऊंगा इसमें लावी मिलकिंग कम्प्लीट हो चुकी है आप देख सकते हैं यह बाल्टी में दूद साड़े 5 लीटर से अधिक ही होना चाहिए मुझे आसा है यह वीडियो आपको जरूर से पसंद आया होगा धन्यावाद दोस्तों